हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं रश्मि, स्वागत है आपका मेरी family kitchen में। तो आज मैं लेकर आई हूं बेसन का चीला बनाने का सबसे आसान तरीका। इस ट्रिक से आप बनाएंगे चीला एकदम परफेक्ट बनेगा और ये चीला बहुत ही टेस्टी स्वादिष्ट बनता है और ऊपर से बहुत ही हेल्दी है। इसे आप मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में बनाएं या बच्चों को टिफिन में दें, बच्चों को खूब पसंद आएगा। तो मैंने इसको कैसे बनाया है तो वीडियो को आप लास्ट तक देखना, पसंद आए तो लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। तो मैंने यहाँ पर लिया है एक कटोरी बेसन, इसको पहले से ही मैंने छान लिया था। एक लिया है मिक्सी जार, इसी में डालेंगे ये बेसन। और यहाँ मैंने दो से तीन चम्मच लिया है सूजी, जिसे रवा बोलते हैं। अब इसमें मैं डालूंगी थोड़ी सी हल्दी और नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। और मैं यहाँ डालूंगी इसमें डेढ़ कटोरी पानी। तो एक कटोरी लिया है बेसन, तो डेढ़ कटोरी इसमें मैं पानी डालूंगी और इसको इसमें मिक्सी में इसको चला लेना है बढ़िया से। देखिए इसका जो पेस्ट है बन जाता है। तो मैं आपको दिखा रही हूँ इस तरीके से आपको बनाना है। थोड़ा सा अगर आपका पतला या गाढ़ा हो रहा है तो बेसन ऐड कर सकते हैं, पतला हो रहा है तो बेसन ऐड कर लीजिए और गाढ़ा हो रहा है तो थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। देख सकते हैं आपको इस तरीके से कंसिस्टेंसी रखनी है। तो मैं एक देखिए लाइन ड्रॉ करके दिखा रही हूँ, इस तरीके से होनी चाहिए। तो बैटर आपका इस तरीके से होना चाहिए। अब इसको रेस्ट करने के लिए रखेंगे दस मिनट। तब तक मैं दिखाती हूँ मैंने क्या-क्या सब्जियाँ ली हैं। तो मैंने यहाँ पर ली है देखिए शिमला मिर्च छोटी-छोटी काट ली है बारीक, हरी मिर्च ली है चार पांच, और यहाँ पनीर लिया है कद्दूकस कर लिया है, दो प्याज को बारीक कट कर लिया है और टमाटर को भी बारीक कट करके लिया है, और यहाँ हरा धनिया लिया है। सब्जी आप अपने मनपसंद से ले सकते हैं, जो भी बच्चों को पसंद है, जो भी घर पर हो। तो मैंने यहाँ इतनी सब्जियाँ कट कर ली हैं और मैं इस इनका कैसे यूज करूँगी तो वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखें। तो देखिए इधर जो देखिए बैटर है ना, रेस्ट हो चुका है बेसन का बैटर। तो इसको थोड़ा सा फेंट लेंगे, मिला लेंगे, जो एयर बबल्स होंगे वो ख़त्म हो जाएंगे। तो इस तरीके से आपका बैटर हो जाएगा। तो थोड़ा सा जो सूजी है ना तो फूल जाती है। तो देखिए बैटर इस तरीके से हो जाता है। तो अगर आपका थोड़ा सा हल्का पतला हो रहा तो आप पानी आधी चम्मच मिला सकते हैं। तो मैंने थोड़ा बैटर अलग निकाल दिया है। तो चलिए इधर देखिए मैंने तवा को गरम कर लिया है। अब इसमें लगाएंगे छींटे पानी के, और बस जैसे ही ये देखिए जो पानी है सूख जाएगा वैसे ही एक चमचा बैटर लेंगे और इस तरीके से फैला देंगे पूरे तवे पर। तो मैंने अभी पहला छोटा ही फैलाया है। इस तरीके से आप कितने भी बड़े छोटे चीले बना सकते हैं। बहुत ही बढ़िया बनता है, एकदम परफेक्ट बनता है। बस इसको ड्राई होने देंगे ऊपर से। देखिए बस आधा से एक मिनट लगता है। ये जो चीला है ड्राई हो जाता है, उसके बाद हल्का सा चाहे तो आप तेल, बटर या घी कुछ भी लगा सकते हैं, नहीं तो चिपकता बिल्कुल नहीं है। आप तेल स्किप भी कर सकते हैं। अब मैं ऊपर से लगा दे रही हूँ टमाटर, हरा धनिया डाल दे रही हूँ, शिमला मिर्च जो सारी सब्जियाँ कट करके रखी थी ना, वही सब कुछ थोड़ा थोड़ा डालना है। हरी मिर्च डाल दी, प्याज कटा हुआ डाल दिया और ऊपर से डालेंगे ये पनीर। और ये चीला बहुत ही हेल्दी है, तो बच्चे देखिए जो सब्जियाँ नहीं खाते हैं तो वो ज़रूर इस तरीके से खा लेंगे। उनको देखिए इस तरीके से अच्छा सा चीला बनाकर देंगे। देखिए तुरंत से किनारे छूट जाते हैं, बिल्कुल चिपकता नहीं है। अगर आप ऑयल भी नहीं लगाएंगे तब भी नहीं चिपकेगा। बस जैसे ही सिक जाए वैसे ही आपको इस तरीके से कर लेना है। आप रोल भी कर सकते हैं, तो मैं आगे और भी आपको बनाना बताऊंगी। तो ये देखिए जो चीला है सुपर हेल्दी बनकर तैयार है। तो इसी तरीके से मैं आपको और बनाना बता रही हूँ। बस बैटर लेना है, फैला देना है और गैस को आप मीडियम टू लो रखिए, ना हाई रखिए ना ज़्यादा लो रखिए। और इस तरीके से बस आपको फैला देना है, जहाँ भी मोटा लगे थोड़ा सही से कर देना है। बस इसको ऊपर से ड्राई होने देना है, हल्का सा ऑयल लगा दीजिए, फिर जो भी सब्जियां कट करके रखी है वो ऊपर से लगा दीजिए। तो आप एक बार इस तरीके से ज़रूर चीला बनाना, एकदम परफेक्ट आपके चीले बनेंगे। और इनको देखिए कितना आसान है बनाना। तो अगर आपको मेरे तरीके से चीला बनाना अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो ज़रूर कर लेना। और देखिए बस दो, एक से दो मिनट लगता है, बढ़िया से ये जो चीला है पक जाता है। तो ज़्यादा आपको जलाना नहीं है। देखिए इस तरीके से आसानी से रोल भी हो जाता है। देखिए कितना अच्छा एकदम परफेक्ट बेसन का चीला बनकर तैयार है। तो मैंने इसको रोल कर लिया है। तो इसी तरीके से मैं सारे चीलों को बना लूँगी। तो देखिए एक कटोरी में ढेर सारे बन गए थे, तो मैंने जो बैटर बना लिया था तो मैंने सारी सब्जियां मिक्स करके बनाया था। तो घर में जैसे पसंद हो वैसे आप बना सकते हैं। तो इसमें भी मैंने सारी सब्जियां देखिए इस तरीके से रख दी हैं। बस इसको भी मैं फाइनल जो चीला है उसको भी मैं निकाल ले रही हूँ। देखिए बिल्कुल कोई सा भी चीला चिपका नहीं है और बहुत ही आसानी से सारे चीले बन जाते हैं। इनको आप सुबह मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में बनाएं, कभी भी बनाएं, जब भी आपका मन हो तब आप बना सकते हैं। बच्चों को टिफ़िन में दें, कभी भी आपके घर में आ गए मेहमान तो उनको ये सुपर हेल्दी ये चीला बनाकर खिलाएं इस तरीके से। तो देखिए सारे जो चीले हैं बनकर तैयार हैं, एकदम से मतलब बढ़िया है। ये नहीं है कि हार्ड है। और ये देखिए थोड़े ठंडे होते हैं ना तो थोड़े सॉफ्ट हो जाते हैं। और इनको गर्मा गर्म आप चटनी के साथ, चाय के साथ, किसी के भी साथ सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो मैंने देखिए सारे रोल को कट कर लिया है। तो इस तरीके से भी आप कट करके सर्व कर सकते हैं। देखिए सब्जी से भरपूर है और एकदम से healthy cheela है।
और इस तरीके से आप बनाएंगे चीला तो कोई भी चीला आपका बिगड़ेगा नहीं, एकदम परफेक्ट बनेंगे। तो देर किस बात की, आप भी अपने किचन में ये परफेक्ट चीला ज़रूर बनाएं और सबको खिलाएं। अगर मेरे तरीके से ये चीला आपको पसंद आया हो तो लाइक कर लेना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लेना। और इसी तरीके से मैंने बेसन की रेसिपी, चीला है और बेसन की सब्जी चैनल पर है, आप ज़रूर देखें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ से आप चेकआउट करके देख सकते हैं। फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Bye bye, take care.